Tawang monastery Bharatvarsh की सबसे बड़ी मोनेस्ट्री है। Tawang monastery was founded by Merak Lama Lodre Gyatso in sixteen eighty eighty one according to the wish of fifth Dalai Lama. School days याद आ गए ये मॉर्निंग प्रेयर देखकर। ये सामने वाली बिल्डिंग स्कूल ही है यहाँ की। थ्री स्टोरे बिल्डिंग है और I think by looking at the architecture यही मेन गुम्पा होगा इस मोनेस्ट्री का। और ये है एटीन फीट बुद्धा स्टैचू जिसके बारे में मैंने सुन रखा था। इस असेंबली हॉल और प्रेइंग हॉल को दुखांग भी बोलते हैं इनके लैंग्वेज में। और यहीं पर सारे मंक्स वेरियस इंस्ट्रूमेंट के साथ चैंटिंग करते हैं। बहुत ही सुंदर जगह है ये। सीरियसली यहाँ से देखने पर पता चल रहा है कितना बड़ा कोर्ट है ये। And I am pretty sure जो मोनेस्ट्री का फेस्टिवल है ये यहीं पर मनाया जाता होगा। इस एंगल से देखने पर पता चल रहा है इतनी बड़ी मोनेस्ट्री है ये। एंड ये जो येलो कलर के टीन शेड्स दिख रहे हैं, I think यही वो रेजिडेंशियल बिल्डिंग है जहाँ पर मंक वगैरह रहते होंगे। और जितना मैंने पढ़ा था इसके बारे में, सो अराउंड यहाँ पे सिक्सटी फाइव रेजिडेंशियल बिल्डिंग है। टिबेटन बुद्धिज़्म में चार सेक्ट्स होते हैं, Gelug, Sakya, Kagyu and Nyingma. Tawang monastery Gelug sect को बिलोंग करती है और इनको येलो हैट्स के भी नाम से जाना जाता है। एंड I think यही रीज़न है कि ये टीन शेड्स येलो कलर के रखे गए हैं, which represents the Gelug sect of Tawang monastery. And यहाँ से आप देख ही रहे हैं कि tawang का क्या सही व्यू आता है। सो गाइस चलिए अब चलते हैं रेजिडेंशियल बिल्डिंग की तरफ कि कहाँ पर ये मंक्स वगैरह रहते हैं। कुछ घर लकड़ियों के दिखाई दे रहे हैं और कुछ कंक्रीट के। चलिए किसी से पूछते हैं इसके बारे में। आप आप यहाँ के tawang के कि?
हम यहाँ का है, tawang के थोड़ा सामने है।
अच्छा अच्छा अच्छा,
बीच में ये एक बम्बू देखता है ना, ये जो कुछ ये आने से कुछ आयकुट आएगा, ये सब आने से उसको मतलब पकड़ने के लिए, प्रोविजन पकड़ने के लिए।
हाँ, अर्थक्वेक वगैरह वगैरह है।
हाँ, तो उससे पकड़ता है ना।
ओह अच्छा, तो इन्होंने पत्थर लगाया हुआ है और उसके बीच बीच में, हाँ, ओके, और मिट्टी,
बीच में बीच में बम्बू लगाया। मिट्टी है, सीमेंट का
और ये ये मोटा, बहुत मोटा पत्थर होगा, राइट?
ये तो बड़ा एकदम साइज साइज पत्थर है ना।
हाँ राइट।
अभी आजकल एकदम पुराना है।
तो ये पुराना, ये पुराना है, ये एकदम पुराना है।
हाँ, कुछ अभी तीन साल चार साल होने वाला।
अच्छा, तीन सौ साल।
हम्म अभी थोड़ा थोड़ा कोई कहीं मतलब बर्तन बनाए, कहीं टूटा फूटा में अभी पिलर लगा रहे हैं, वही सब।
अच्छा, हाँ हाँ हाँ। तो ये भाई साहब इस बैम्बू की बात कर रहे थे जिसको कि जब पत्थर लगा रहे थे तब इस बैम्बू के थ्रू बांधा गया था, सो that ये अर्थक्वेक वगैरह से बचा सके। Seriously amazing engineering, isn't it?
शाम को जो अंधेरा होते समय ये गेट बंद करना है।
हाँ, अच्छा,
लेकिन ये बंद करें तो एक भी जगह नहीं है।
ओके। तो ये मेन एंट्रेंस है।
मैंने यहाँ में एक है और उस तरफ में एक है,
अच्छा, ये दोनों बंद कर दिया तो कोई जा नहीं सकता है।
बंद कर तो कोई जगह नहीं है।
अच्छा, right. Thank you sir, thank you, thank you, thank you.
okay.
तो दोस्तों चलिए मैं आप लोग को लेके चलता हूँ एक दूसरी मोनेस्ट्री जो अपने आप में एक यूनिक है, ब्रह्म दुंगशुंग आनी गुम्पा। आनी means nun, which means ये जो मोनेस्ट्री है ये फीमेल मंक्स की मोनेस्ट्री है जो कि स्टैब्लिश्ड हुई थी फिफ्टीन नाइन्टी फाइव में। आइए लेके चलता हूँ। तो दोस्तों मैं आ गया हूँ आनी गुम्पा में और यहाँ पर अभी भी बर्फ़ दिख रही है। tawang से एक हज़ार फीट ज़्यादा ऊपर है ये, और इसीलिए यहाँ पर मार्च के महीने में भी बर्फ़ दिखाई दे रही है। अच्छी खासी ठंड हो रखी है। तो गाइज़ मुझे पता नहीं है कि यहाँ पर मेल्स अलाउड हैं कि नहीं है। चलिए आइए देखते हैं, अगर कोई मिलता है तो पूछते हैं। वैसे अभी तक कोई दिखाई तो नहीं दिया है यहाँ पर। ये तो क्लोज लग रहा है गुम्पा। देखते हैं अगर कोई दिखता है तो पूछते हैं। अच्छा, आप क्या बचपन से यहाँ पे हैं क्या?
जी सर।
कितने साल से होंगे आप यहाँ पे?
आठ साल इतना हो गया।
आठ साल हो गया। अच्छा, मेरा नाम मनीष है, आपका नाम?
मेरा नाम लपसांग डोकर।
नफ्सा ठुकर।
डोकर।
अच्छा, तो आप इसी विलेज से हैं, tawang से हैं? अच्छा, तो आप लोग भी यहाँ पे भी स्कूल है क्या?
It's village.
अच्छा, क्लास टेन तक।
Class ten तक है।
अच्छा, उसके बाद फिर आप लोग बुद्धिज़्म पढ़ते हैं?
हाँ।
अच्छा, तो आप लोग कभी tawang monastery जाती हैं?
जाती।
जाते हैं? तो मोस्टली आप लोग ये जो मंत्रा है उसको पढ़ते हैं क्या? अच्छा, तो आप कितने लोग होंगे यहाँ पे?
टोटल फोर्टी वन है।
टोटल फोर्टी वन है। अच्छा, तो यहाँ पे तो और कोल्ड होता होगा क्योंकि ये तो और ऊपर है।
हाँ।
Thank you.
First time मैं किसी फीमेल मंक से मिला हूँ और उनसे बात किया हूँ, बहुत ही अच्छा लगा यहाँ पर मुझे आकर। बहुत ही शांत जगह पर ये गुम्पा बना हुआ है and I am pretty sure बहुत ही कम लोगों को इस जगह के बारे में मालूम होगा। Welcome to Pangkhang Tengso lake, in short P T S O lake. न जाने कहाँ आ गए हम, दूर सही पर कुदरत के पास हैं हम। घर कहीं फुर्सत मिले अपने काम से तो चले आना तुम यहाँ पर और पीना चाय बड़े आराम से। खुदकिस्मत हूँ मैं, खुदकिस्मत हूँ मैं जो देख रहा हूँ ये नज़ारा, नहीं तो साहब दो फीट की क्यूबिकल ही था मेरा आशियाना। सो गाइज ये है लेक। लेक लेक कहाँ है भाई? लेक वेक तो कुछ नहीं दिख रही है यहाँ पर। ये जगह बहुत ही सही है और अगर किसी को बर्फ़ में खेलना है तो भाई ये शिमला मनाली वाली जगह है बेसिकली। मैं भी अगर दोस्तों लोग के साथ आता तो यहाँ पर मैं बदला लेता बर्फ़ के गोले मारकर। So guys P T S O lake is actually on the way to Bumla Pass and Sangatsar lake, जो कि माधुरी लेक के भी नाम से जाना जाता है क्योंकि वहाँ पर कोयला मूवी की शूटिंग हुई थी। बट मार्च के महीने में भी रोड बंद है because P T S O के आगे पूरा स्नो है। I think आठ नौ फीट बता रहे हैं। सो परमिशन नहीं है, केवल पी टी एस ओ तक आपको परमिशन है। पी टी एस ओ तक आने के लिए आपको कोई परमिट नहीं लगता है, but Bumla pass and Madhuri lake जाने के लिए आपको परमिट निकालना पड़ता है कलेक्ट्रेट ऑफिस से। सो या I believe कुछ चीज़ें ज़रूर बचनी चाहिए सो that आप दोबारा आ सकें ऐसी जगहों पर। तो दोस्तों चलिए अब मैं आपको लेके चलता हूँ एक अलग मोनेस्ट्री में, जो कि है Khinme Nyingma monastery, which belongs to Nyingma sect and established in fourteen forty. I think ये सबसे पुरानी होगी। Nyingma sect basically Gelug sect से कैसे अलग है उसके बारे में बताता हूँ। पहला तो ये कि इनको रेड हैट सेक्ट भी बुलाते हैं, वाइल गेलुग के लोग येलो हैट से जाने जाते हैं। दूसरा, इनके गुम्पा में जो मेन मूर्ति होती है वो गुरु पद्म संभवा जी की होती है। और अगर आपको याद होगा तो मेचुका में जो मोनेस्ट्री है वहाँ पर भी गुरु पद्म संभवा जी की मूर्ति होती है, which means कि मेचुका के लोग निंगमा सेक्ट को बिलोंग करते हैं। गुरु पद्म संभवा जी ने ही आठवीं शताब्दी में बुद्धिस्ट स्क्रिप्चर्स को कन्वर्ट किया था इंडियन लैंग्वेज से टिबेटन लैंग्वेज में। इस मोनेस्ट्री की जो एक ख़ास बात है वो है यहाँ की पेंटिंग। इनकी चमक देख कर के ये लगता है मानो कि अभी कुछ दिन पहले ही इसको पेंट किया गया हो। And I am pretty sure कि ये जो भी पेंटिंग्स हैं वो जो इनके गुरुज़ हैं और जो इनके अवतार वगैरह थे उन सबको बहुत ही अच्छे से दर्शाया गया होगा। पास में कोई लामा नहीं है, अदरवाइज़ मैं ज़रूर पूछता हूँ उनसे इन सब पेंटिंग्स के बारे में। ये तो भला हो इन यंग मंक्स का जो कि कहीं से तो जा कर के चाबी ले आए, अदरवाइज़ ये गुम्पा क्लोज था एक्चुअली जब मैं आया था तो। सो I am really glad कि मुझे ये देखना नसीब हुआ।
निंगमा सेक्ट में एक और बात डिफरेंट है कि यहाँ पर दो संघ होते हैं, रेड संघ और वाइट संघ। रेड संघ वाले आजीवन ब्रह्मचर्य का पालन करते हैं और जबकि वाइट संघ वाले शादी भी कर सकते हैं और बाल भी बढ़ा सकते हैं, क्योंकि जो फुल ओथ होती है वो नहीं लिया होता है उन्होंने। और जो यहाँ के रिनपोछे जी हैं वो शादीशुदा हैं। तो बेसिकली इतना इतना डिफरेंस होता है मोनेस्ट्रीज़ में भी, मुझे नहीं पता था। बट यहाँ पे tawang एक ऐसी जगह है जहाँ पर आप आओगे तो आप ये सब चीज़ें डिफरेंट डिफरेंट जो सेक्ट्स होती हैं वो आपको साफ पता चलेगा। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको उर्गेलिंग मोनेस्ट्री लेके चलता हूँ, जहाँ पर सिक्स्थ दलाई लामा संगयांग ग्यात्सो जी का जन्म हुआ था। इसमें लिखा हुआ है कि यहाँ पर एक पेड़ है जिसके तीन ट्रंक हैं। बेसिकली जब सिक्स्थ दलाई लामा जी tawang से तिब्बत जा रहे थे तो उन्होंने अपनी छड़ी को यहाँ पर गाड़ा था और उन्होंने बोला था कि ये जब एक पेड़ बनेगा और इसके जब तीन ट्रंक एक सेम हाइट के होंगे तब मेरी फिर से तिब्बत से वापसी होगी। अनफॉर्चुनेटली जो तीसरा ट्रंक है वो आंधी के कारण टूट गया था। कहते हैं उसके तुरंत बाद ही नाइनटीन फिफ्टी नाइन में फोर्टीन्थ दलाई लामा जी तिब्बत से इंडिया में आए थे अपने एग्जाइल में। जैसा कि लामा जी ने बताया कि ये बचपन से ही बहुत सारे चमत्कार दिखलाते थे, उनमें से एक ये इनका इनके पैर का निशान है जो कि पत्थर पे उभरा था, और सिमिलरली सिर का निशान उभरा था पत्थर पर। या बट हालांकि मोनेस्ट्री इतनी बड़ी नहीं है, पर यहाँ पर आने के बाद मेरा मन बहुत ज़्यादा शांत हो गया है। कि लामा जी ने इससे सम्मानित किया है, इससे मेरा स्वागत किया है, इसके लिए मैं बहुत ही कृतार्थ हूँ। ये लामा जी ने बहुत ही अच्छे से इंफॉर्मेशन प्रोवाइड किया। He is really good at it and he has provided me all the information which I which I was looking forward. So I'm glad that I came over here. Thank you. तो दोस्तों चलिए अब मैं लेके चलता हूँ कि इस tawang टाउन में और क्या देखने लायक चीज़ें हैं। सबसे पहले है वॉर मेमोरियल। जैसा कि मैंने बताया था कि tawang टाउन ने नाइनटीन सिक्सटी टू का इंडो चाइना वॉर देखा हुआ है और इस वॉर में न जाने कितने वीर शहीद हुए थे, तो उनकी याद में, उनके रिस्पेक्ट के लिए वॉर मेमोरियल बनाया गया है। और उन्हीं की याद में यहाँ पर वॉर मूवी भी दिखलाते हैं जो कि शाम में I think चार बजे के बाद चलता है। वो भी देखना एक मस्ट है because एक अलग ही एक्सपीरियंस है। और इस वॉर मेमोरियल में उन वीरों के नाम अंकित हैं, नमन करता हूँ मैं उनको। तो यहाँ पर आइएगा ज़रूर।
tawang टाउन का एक और सबसे इम्पोर्टेंट लैंडमार्क है जो कि जायंट बुद्धा है। एंड ये जायंट बुद्धा आपको tawang टाउन से कहीं से भी आराम से दिख सकता है। ये सर्किट हाउस के पास में ही है। सो या चैप्टर तो एंड हो गया है, बट मैं दोबारा जाना चाहूँगा tawang, क्योंकि अभी भी बुमला पास, संगेतसर लेक, जेमीथांग, जसवंतगढ़ और न जाने कितने मोनेस्ट्रीज़ बाकी हैं देखने के लिए। सो गाइज़, ये है नूरानंग फॉल्स, जिसको जंग फॉल्स के भी नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और अगर पसंद आया हो तो लाइक बटन ज़रूर दबाइएगा और हाँ, शेयर करना ना भूलिए और इंस्टाग्राम में फॉलो भी कर लीजिएगा heart2rock. धन्यवाद।